हलो, कैसे हैं आप सभी। नहों मेद करती हूं, आप सभी अच्छे होंगे. Welcome and welcome back to a law nursing classes. So, आज पात करते हैं तुबर क्लाशिस के बारे में क्योंकि आज क्या है? आज है World Tuber Yep era Day. 24 मार्च को World Tuberbrushes Day के नाम से celebrate किया चाता है। तो आज 24 मार्च 2023 की थीम है Yes, We Can and TB तो आज की थीम क्या है Yes, We Can and TB तो अब हम थोड़ा सा टूबर क्लोसिस के बारे में जाल लेते हैं कि आखी टूबर क्लोसिस होता क्या है किस बैक्टिरिया से होता है थोड़ा सूपरफीचली जानेंगे फिर नेक्स्ट क्लास में हम इसे डि अब इसका क्वाजिटिव और्गनिजम क्या है क्वाजिटिव और्गनिजम की बात की जाए तो यह माइक्रो बैक्टिरियम टूबर क्लोसिस की वजह से देखने को मिलता है और जो माइक्रो बैक्टिरियम टूबर क्लोसिस है वह एक ग्राम पॉजिटिव बैक्टिरिया है जो की road shape का होता है, जिसकी shape कैसी होती है, road shape होती है, अब tuberculosis को हम diagnose कैसे कर सकते हैं, आखिर कैसे पता लगा सकते हैं, कि हाँ इस इनसान को TVA, ऐसा confirmatory diagnosis क्या है, जिससे हम diagnose कर सकते हैं, tuberculosis को, तो इसका confirmatory diagnosis है, क्या है, sputum culture, sputum culture की through हम क्या कर सकते हैं, tuberculosis को diagnose किया जा सकता है, यह confirmatory diagnosis है, इससे बहुत बार question पुछा गया है, कि confirmatory diagnosis क्या है, tuberculosis का, तो वो है sputum culture, okay, sputum culture कब का लेना है, कितना लेना है, sputum culture, जो early morning हम sputum culture को collect करेंगे, कितना collect करेंगे, 5 से 15 ml हम sputum को collect करेंगे, और फिर finding चेक करेंगे, ठीक है, okay, patient से बोलेंगे कि forcefully curve करना है, sputum collect करना है, 5 से 15 ml, अब हम जानेंगे, कि screening test क्या है, कभी कभी पूछा जाता है, कि tuberculosis का screening test क्या होता है, तो tuberculosis की screening test की बात करें, तो tuberculosis का screening test है, Montauk test, तो Montauk test क्या है, tuberculosis का screening test है, जिसकी finding या फिर जिसका result, जो कि यह क्या है, इंट्रडर्मली हम इंजेक्शन इंजेक्शन करते हैं ठीक है अब इसमें क्या होता है 48-52 घंटे के अंदर हम इसकी फाइंडिंग चेक करते हैं कि क्या result आया है TB है नहीं अगर फाइंडिंग को हम MMA Scale से हम स्किन को एग्वर मापके देखेंगे कितनी finding है जो यह mark है कितना red हुआ है चीक है तो अगर 0 से 4 है 0 से 4 mm है तो negative होगा अगर 5 से 9 mm है तो देखा जाएगा कि suspected और borderline है और positive है उन patient में जो की micro immunocompromise है जो की immunocompromise है उन में positive है जैसे कि HIV वाले patient में ओके और अगर 10 से अबव है तो वो जो 5 साल से छोटे हैं उन में positive positive result देखा जाएगा अगर 15 से जादा है 15 mm से जादा है तो यह positive होगा सब ही में ठीक है तो आज हमने जाना कि tuberculosis कि बैक्टीरिया की वज़े से होता है यह क्या है इसको इसका bacteria कौन सा होता है negative होता है positive होता है कौन सा bacteria होता है इसका हम इसको कैसे diagnose कर सकते हैं इस food culture कैसे collect करना ह स्क्रीणिंग टेस्ट क्या है आज हमने important points पढ़े और इसका treatment क्या है अब हम बात करते हैं कि इसका treatment क्या है इसका treatment है डौट थेरपी प्रवाइड करते हैं पेशन को क्या थेरपी देते हैं डौट थेरपी देते हैं okay और anti-tuberculosis drugs देते हैं okay next class में हम इसके बारे में detail में बहुत अच्छे से पढ़ेंगे इसका treatment अलग वीडियो में इसके बारे में सारा कुछ detail में next class में पढ़ेंगे ओके बाबाई टिक केयर और सब्सक्राइब मैं चैनल